साथियों, भारत की विशेषता ही यही है कि हमारी संस्कृति, हमारी परंपराएं हजारों हजार वर्षों से हर भारतवासी को जोड़ती आई है। हमने मिलकर गुलामी के लंबे कालखंड के हर हमले का सामना किया। हमने मिलकर अपनी संस्कृति और सभ्यता पर कड़े से कड़े प्रहार झेले। सत्ताएं बदली, शासक आए गए, लेकिन भारत अजरा अमर रहा, अटल रहा। हम भारतीयों का मन अपनी मिट्टी से बना है, अपनी संस्कृति से बना है और यही आज विकसित भारत के निर्माण की मजबूत आधारशिला भी है। साथियों, मुझे इस समय असम के प्रसिद्ध साहित्यकार और फिल्मकार ज्योति प्रसाद अगरवाला जी, उनके द्वारा लिखा एक प्रसिद्ध गीत याद आ रहा है। एक गीत है बिस्सा विजय नौजवान। इस गीत की एक और खासियत है। जब भारत रत्न भूपेन हजारिका जी बहुत छोटे थे तब उन्होंने इस गीत को गाया था। आज भी ये गीत देश के नौजवानों के लिए, असम के नौजवानों के लिए बहुत बड़ी प्रेरणा है। मैं इस गीत की कुछ पंक्तियां पढ़ूंगा, लेकिन पहले आपसे एक बात जानना चाहता हूं। आप मुझे उच्चारण दोष के लिए माफ तो कर देंगे ना? पक्का करेंगे? मैं गलती करूं तो आप लोग नाराज नहीं होगे ना? वाकई असम के लोगों का हृदय बहुत विशाल है। साथियों, ये गीत है बिस्सा बिजोई नौजवान, बिस्सा बिजोई नौजवान, होक्ति हाली भारोटोर, उलाई आहा उलाई आहा।
होरान तुमी विप्लवर होमो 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 खोटे मुक्ति जोजारू होशियार मृत्यु विजय करिब लागिब स्वाधीनता खुली यार। साथियों, असम के आप सभी लोग इसका अर्थ बहुत भली-भांति समझते हैं, लेकिन जो लोग देश भर के इस कार्यक्रम को देख रहे हैं उन्हें भी तो इसका अर्थ बताना जरूरी है कि असम की रगों में, असम के दिल में, असम की युवा पीढ़ी के दिमाग में क्या है। इस गीत में भारत के नौजवानों से आह्वान किया गया है, विश्व विजयी भारत के नौजवान, भारत मां की पुकार को सुनिए। ये गीत युवाओं का आह्वान करता है कि बदलाव का वाहक बनिए। ये गीत भरोसा देता है कि हम मृत्यु पर पर विजय पाएंगे और स्वाधीनता के द्वार खोलेंगे। साथियों, ये गीत तब लिखा गया था जब आजादी ही सबसे बड़ा सपना था। भारत आज आजाद है और आज विकसित भारत का निर्माण हम सभी का सबसे बड़ा सपना है। हमें देश के लिए जीने का सौभाग्य मिला है। मैं देश के नौजवानों से, असम के नौजवानों से आह्वान करूंगा, मेरे भारत के युवाओं, आप में विश्व विजय करने का सामर्थ्य है। अब आगे बढ़िए, तेज गति से विकास की बागडोर संभालिए, विकसित भारत के द्वार खोलिए।